Okay I am you weback and welcome to the channel we back. और गाइस आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगा यहां पर कि sylveon कैसे एंड कब गेट कर पाएंगे Pokemon Go के अंदर आप सभी, हम सभी ट्रेनर्स एंड ऑल्सो यहां पर न्यू लेजेंडरी पोकेमॉन कौन सा है Pokemon Go के अंदर जो Pokemon Go के अंदर आने वाला है। और मैं बात करूं यहां पर बहुत से मंथ हो चुके हैं जहां पर हमें एक, एक भी फ्रेश न्यू लेजेंडरी पोकेमॉन हमें Pokemon Go के अंदर नहीं देखने को मिला है। तो यस, न्यू लेजेंडरी कौन सा है वो बताऊंगा, न्यू पोकेमॉन्स और कौन से हैं वो बताऊंगा एंड ऑल्सो यहां पर आपके लिए बहुत कुछ न्यू अपडेट्स हैं इस वीडियो में। I hope आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगे। So let's start this video. Alright guys, तो यहाँ पर मॉर्निंग में मैंने आपके लिए एक वीडियो बनाई थी जहां पर मैंने आपको शो किया था, एक छोटी सी वीडियो बनाई थी जहां पर मैंने आपको शो किया था न्यू लोडिंग स्क्रीन जो Pokemon Go के अंदर आने वाली है सिक्सटीन्थ मार्च को। Pokemon Go के अंदर ऑटोमेटिक आपके, आपको देखने को मिल जाएगी जैसे आप यहाँ पर सिक्सटीन मार्च को Pokemon Go को ऑन करेंगे या फिर आप उसके बाद देख रहे हैं वीडियो तो आपको ये स्क्रीन तो देखने को मिल गई होगी Pokemon Go के अंदर। अब यहाँ पर मैंने जो वीडियो बनाई थी वहां पर आपके बहुत सारे कमेंट्स आए थे, बहुत से आपके डाउट्स थे, बहुत से मुझे आ, आप सब मुझे भी कुछ बताना चाह रहे थे कि यहाँ पर ब्रो कुछ ऐसे हिडन पोकेमॉन्स हैं, कुछ ऐसे पोकेमॉन्स हैं जो Pokemon Go के अंदर शायद आ सकते हैं, तो क्या आप बता सकते हैं उनके बारे में। एंड ऑल्सो यहाँ पर कुछ लोगों को कुछ कंफ्यूजन भी था, तो बस वही मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो में। तो यहां पर आपके लिए फर्स्ट ऑफ ऑल तो अगर आप यहां पर फर्स्ट लुक में ये स्क्रीन देखेंगे तो आपको यहां पर जो जो पोकेमॉन्स आपको फर्स्ट ऑफ ऑल दिखेंगे वो होंगे फ्रेंड्स जो आपको बॉटम में दिख रहे होंगे, और जो न्यू पोकेमॉन्स भी हैं वो हैं फ्रेंड्स पांचाम एंड एरोमेटिस। अब ये दोनों ही पोकेमॉन्स मैं बता दूं आप सभी को कि Pokemon Go के अंदर आ सकते हैं। आ सकते क्या है, अगर यहां पर Pokemon Go ने लोडिंग स्क्रीन में अगर फीचर्ड किए हैं कोई भी पोकेमॉन्स तो यस उनके बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। चांसेस क्या होते हैं, हाँ आना उनका जस्ट यहाँ पर फिक्स होता है Pokemon Go के अंदर। तो यस ये दोनों ही पोकेमॉन्स Pokemon Go के अंदर रिलीज हो सकते हैं एंड ऑल्सो यहाँ पर अगर ये रिलीज होते हैं तो इनके इवोल्यूशन भी हमें देखने को मिल जाएंगे and they are pretty good. And next मैं बात करूं यहाँ पर आप सभी के लिए जो सबसे हिडन पोकेमॉन है वो है फ्रेंड्स यहाँ पर sylveon. क्या आपको यहाँ पर sylveon दिख रही है इस लोडिंग स्क्रीन में? और कुछ लोगों को शायद नहीं दिख रही होगी एंड कुछ लोगों को यहाँ पर देखने को मिल रही होगी। अगर आप यहाँ पर इस लोडिंग स्क्रीन में जहां पर वाटरफॉल गिर रहा है जस्ट उसी एग्जैक्ट लोकेशन पर आप यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान से देखेंगे तो आपको यहां पर एक पोकेमॉन की आपको शेडो देखने को मिल जाएगी और ये जो पोकेमॉन है वो है friends Sylveon. Yes friends, Sylveon जो ईवी का इवोल्यूशन है और जो हम सभी चाहते हैं कि Pokemon Go के अंदर आए एंड ऑल्सो यहां पर जितनी वो पावरफुल है उतनी ही वो हो Pokemon Go के अंदर भी। तो यस sylveon यहां पर फीचर करी है Pokemon Go ने। सो यस Pokemon Go ने अगर फीचर करी है लोडिंग स्क्रीन में सो बहुत ज्यादा चांसेस है कि हमें यहां पर sylveon भी देखने को मिल सके। और sylveon की अगर मैं बात करूं तो यस ये बहुत अच्छी है, बहुत अच्छे इसके अटैक्स भी हैं एंड ऑल्सो यहां पर ईवी का जो इवोल्यूशन है सबसे बेस्ट इवोल्यूशन है, आप उसे sylveon, sylveon उसे बोल सकते हैं। तो यस आप सब मुझसे वो रोज पूछते थे कि ब्रो sylveon कब आएगी कब आएगी। सो यस यहाँ पर आपको sylveon देखने को मिल सकती है Pokemon Go के अंदर, क्योंकि यहाँ पर उसकी शेडो या फिर कहूँ तो वही पोकेमॉन यहाँ पर फीचर किया है Pokemon Go के अंदर। एंड अगर यहाँ पर लोडिंग स्क्रीन में हमें वो दिख रही है तो यस कुछ मंथ्स, कुछ मंथ्स का और वेट करना आपको sylveon भी देखने को मिल जाएगी कुछ छोटे इवेंट्स के थ्रू या फिर कहूँ तो एक यस कुछ न्यू पोकेमॉन्स के थ्रू ये रिलीज होती हुई दिख जाएगी। एंड अगर मैं बात करूं यहाँ पर सबसे मेन टॉपिक की जो आप सब जानना चाहते हैं कि यहाँ पर नेक्स्ट लेजेंडरी कौन सा है, तो यहाँ पर आपको इस स्क्रीन में सबसे टॉप पर सबसे टॉप पर आपको एक पोकेमॉन देखने को मिल गया होगा जो सभी पोकेमॉन्स को देख भी रहा है शायद। तो यहाँ पर वो जो पोकेमॉन्स है फ्रेंड्स वो है फ्रेंड्स xerneas. एंड हाँ अगेन मैं वही बात करूंगा कि Pokemon go ने इसे लोडिंग स्क्रीन में फीचर किया है, तो यस ये भी बहुत जल्द आने वाला है। एंड इसके सेकंड चांस और है, फर्स्ट तो यही हो गया कि ये लोडिंग स्क्रीन में आपको देखने को मिल रहा है। एंड सेकंड जो चांस है वो है फ्रेंड्स यहाँ पर कि आपने देखा होगा जो ये सीजन चल रहा है जो शायद जून तक चलेगा Pokemon go के अंदर, जून मंथ तक, वो है फ्रेंड्स इसे नाम दिया है सीजन ऑफ लेजेंड्स, जहां पर आपको बहुत सारे पोकेमॉन्स देखने को मिल रहे हैं, कुछ न्यू पोकेमॉन्स देखने को मिल रहे हैं। और यहां पर अगर यहां पर सीजन ऑफ लेजेंड्स है तो कुछ न्यू लेजेंडरी भी रिलीज होते हुए आपको दिखेंगे। सो अगर यहां पर सीजन ऑफ लेजेंड्स कहा है Pokemon go ने, तो यस यहां पर आपको कुछ न्यू लेजेंडरी भी Pokemon go की तरफ से देखने को मिलेंगे जो Pokemon go ने फीचर कर दिए हैं लोडिंग स्क्रीन पर। आप उसके थ्रू यहां पर समझ ही सकते हैं कि ये सब पोकेमॉन्स आपको देखने को मिल रहे हैं। एंड ऑल्सो यहां पर कुछ मुझे कमेंट्स भी आ रहे थे कि ब्रो यहां पर आरकेएस भी हमें देखने को मिल रहा है, तो नहीं, मुझे तो आरकेएस नहीं दिखा पूरी लोडिंग स्क्रीन में। आपको दिख रहा है तो मुझे जरूर बता देना कहां दिख रहा है वो भी बता देना। आरकेएस नहीं है इस लोडिंग स्क्रीन में जहां तक मुझे पता है। यस ये जो पोकेमॉन्स जो मैंने आपको बताया वही है जो आपके लिए न्यू आने वाला है। एंड ऑल्सो और भी कुछ अपडेट्स आ सकते हैं धीरे धीरे इसी मंथ में, मार्च मंथ में न्यू लेजेंडरी आपके लिए रिलीज होता हुआ दिख जाएगा। xerneas में भी इस मंथ में रिलीज नहीं होगा। नेक्स्ट जो यहां पर आपको मंथ देखने को मिलेगा अप्रैल मंथ, वहां पर मिड अप्रैल में, मिड अप्रैल में आपको ये xerneas आपको रेट्स में देखने को मिल सकता है या फिर उसके बाद भी। तो यस यही था इस वीडियो में। I hope आपके सारे डाउट यहां पर क्लियर हो गए होंगे, मैंने ट्राई किया है। I think आपको वीडियो भी अच्छी लगी होगी। तो बस यही था इस वीडियो में। मैं मिलता हूं आपसे किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए we back family को we back की तरफ से बाय।